Hi my beautiful people, आप सब लोग कैसे हैं? मुझे पूरी उम्मीद है कि आप लोग बहुत अच्छे होंगे, positive होंगे, बहुत ऑप्टिमिस्टिक होंगे अपनी लाइफ के अंदर, अपने गोल्स को लेकर के, अपने फाइनेंसेस को लेकर के। और uh, मैं दुआ करती हूँ कि आप सभी लोगों की इच्छाएं बहुत जल्द पूरी हो गाइस। uh, जैसा कि आप सभी लोगों को पता है आज का टॉपिक क्या है, ये मोस्ट रिक्वेस्टेड टॉपिक था। काफी लोगों ने डीएम किया था, मेल भी किया था कि प्लीज मैम बताएं कि हमारी जो मैरिज होगी वो LOVE MARRIAGE होगी या ARRANGE MARRIAGE होगी। और उससे भी बड़ी बात ये कि हम हमारे सोलमेट से शादी करेंगे या फिर हम हमारे twin से शादी करेंगे, किससे शादी करेंगे, ईच एंड एवरीथिंग आप प्लीज हमें बताएं। तो मुझे लगा बताना चाहिए। <laughs> ठीक है, तो चलिए आज की रीडिंग शुरू करते हैं। आ, उससे पहले मैं आप लोगों को एक बात बता दूं कि आज ऑफर का लास्ट डे है, आप सभी लोगों को पता है। तो आज ट्यूसडे है, लास्ट डे है ऑफर का। आप लोग पर्सनल रीडिंग सेशंस के ऊपर ऑफर देख सकते हैं, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं मेंशन कर दूंगी। और कल से फिर जो नॉर्मल रीडिंग्स हैं वो आएंगी, तो आप मुझे बताइएगा। अगर आप पर्सनल रीडिंग चाहते हैं तो मुझे मेल कर दीजिएगा, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैं mail id डाल दूंगी। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। पाइल नंबर वन है हमारे पास यहाँ पर, कैमरा फोकस, हम्म, ये सिल्वर कलर की नेल पेंट। पाइल नंबर टू है हमारे पास ये पिंक कलर की, पिंक रानी कलर की जो है नेल पेंट। और पाइल नंबर थ्री है हमारे पास ये पर्पल कलर की नेल पेंट। ठीक है, तो आप कोई भी नेल पेंट चूज कर सकते हैं। और ये रीडिंग किसी भी तरीके से जेंडर बेस्ड नहीं है, सब लोग देख सकते हैं। ठीक है, किसी तरीके का कोई यहाँ पे जेंडर इशू नहीं है। और नेल पेंट्स इसलिए रखी हैं डियर क्योंकि मैं चाह रही थी कुछ चेंज हो, तो मैंने सोचा ऑब्जेक्ट आज नेल पेंट ले लेती हूँ। ठीक है, अगर आप लड़के हैं, आप नेल पेंट से नहीं चूज करना चाहते हैं तो आप पाइल नंबर वन, टू और थ्री ऐसे करके भी चूज कर सकते हैं। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं पाइल नंबर वन इससे। Hi my beautiful pile number one. तो जिन लोगों ने ये वाली नेल पेंट यानी कि सिल्वर कलर की, ये वाइट सी सिल्वरी सी कलर की नेल पेंट चूज करी थी यानी पाइल नंबर वन, तो उन लोगों की रीडिंग देख लेते हैं। मैं इसको यहाँ पे रख देती हूँ। ठीक है, चलिए शुरू करते हैं आज की रीडिंग। और मैं एक एक करके आपको सारे कार्ड्स दिखाऊंगी। यहाँ पे पहले से मैंने शफल करके इसलिए रखे हैं ताकि कुछ लोगों ने बोला था, अब कुछ लोग कहते हैं कि दी प्लीज आप शफल पहले कर लिया करें, कुछ लोग बोलते हैं दी आप बाद में शफल करें, बड़ा कंफ्यूजन है। <laughs> ओके, तो हमारे पास है मून और फिर है हमारे पास हैंग्ड मैन। ओके, तो इन दोनों पाइलों को देख के सबसे पहले पाइलों को <laughs> इन दोनों पाइल्स को देख करके मैं सबसे पहले आपको बताऊंगी कि यहाँ पे आपकी सिचुएशंस क्या चल रही हैं। आप इस वक्त बहुत ज्यादा स्टक हैं, आपको कुछ समझ में नहीं आ रहा है कि लाइफ में आगे हो क्या रहा है, आगे लाइफ में और होना चाहता क्या है। ठीक है, मुझे यहाँ पे फॉर श्योर लग रहा है। मुझे यहाँ पे ये भी लग रहा है विद this moon card, हो सकता है कि अभी आपकी लाइफ के अंदर फैमिली इश्यूज बहुत ज्यादा प्रोमिनेंटली चल रहे हैं, कुछ समझ में नहीं आ रहा है with this hang situation. Okay, और कार्ड्स देख लेते हैं, फिर पता लगेगा हमें और कि apki LOVE MARRIAGE होगी या अरेंज होगी। ठीक है, टैरो से है हमारे पास टू ऑफ कप्स, फिर है हमारे पास seven of pentacles, queen of swords and then we have king of pentacles. Okay, तो सबसे पहली चीज जो मुझे यहाँ पे लग रही है वो क्या है कि आप इस पार्टनर को पहले से जानेंगे, ठीक है। वो उस चीज पे हम बाद में आएंगे कि LOVE MARRIAGE होगी या नहीं, लेकिन मैं आपको एक चीज बता दूं, आप इस पार्टनर को पहले से जानेंगे, ठीक है। ऐसा मुझे यहाँ पे नहीं लग रहा है कि आप इस पार्टनर को नहीं जानते होंगे या क्या, नहीं, पहले से जानेंगे आप इस पार्टनर को और बहुत ज्यादा दिल से जानेंगे, ठीक है। और एक चीज मैं आपको और बता दूं, यहाँ पे इनके मदर के इशू होंगे और अभी है, मुझे ऐसा लगता है आप जानते हैं इस पार्टनर को बहुत अच्छे से, इनके मदर के इशू होंगे। और एक चीज मैं आपको और बता दूं, आप दोनों का जो प्यार है वो म्यूचुअल है एंड येस ऑफ कोर्स आप दोनों की शादी जो है, मतलब आपकी जिन्होंने पाइल नंबर वन यानी कि इस नेल पेंट को चूज किया है, इनकी शादी जो है अपने काउंटर पार्ट यानी कि अपने लवर से ही होगी, ठीक है। आप इस पार्टनर को पहले से जानेंगे, आप लोगों की LOVE MARRIAGE ही होगी। और कुछ कार्ड्स देख लेते हैं यहाँ पे, कार्टोमेंसी से देख लेते हैं हमारे पास क्या है यहाँ पे। Seven of love, jack of spade and reversals मैं नहीं लूंगी। सेवन ऑफ पेनिकल्स यानी कि सरप्राइजेस। सो डेफिनेटली ये पर्सन जो है आप पहले से जानेंगे इनको। और इस तरीके से मुझे ऐसा भी लग रहा है कि कई लोगों के जो घर होंगे ना वो भी आसपास ही होंगे, मुझे ऐसा लग रहा है यहाँ पे, ठीक है। किसी तरीके की ये cosmic marriage हो सकती है, सोलमेट कनेक्शन हो सकता है। क्यों? क्योंकि यहाँ पे है हमारे पास टू ऑफ कप्स का कार्ड, ठीक है। तो किसी ना किसी तरीके की ये जो है सोल कनेक्शन मुझे यहाँ पे महसूस हो रहा है। दूसरी चीज मुझे यहाँ पे क्या लग रही है, या तो आप बहुत ज्यादा इमेच्योर हो या फिर आपके पार्टनर इमेच्योर है, ठीक है, जो कि हमेशा बार बार प्रोमिसेस को तोड़ते हैं। प्रॉमिस तोड़ने की एक वजह यहाँ पे मुझे ये भी लगती है कि यहाँ पे क्वीन ऑफ सोर्ड्स का कार्ड है, ठीक है, और दूसरी चीज यहाँ पे मून का भी कार्ड है। तो डेफिनेटली यहाँ पे मदर इश्यूज हैं, बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट मदर इश्यूज हैं। इनकी माँ नहीं चाहती है कि आप और ये एक हो, और इसी वजह से ये पर्सन जो है अपने प्रोमिसेस को तोड़ते हैं, इमेच्योर बिहेव करते हैं, लेकिन आपसे प्यार बहुत करते हैं, ठीक है। आगे कुछ और कार्ड्स देखते हैं। यहाँ पे हमारे पास क्या आया है, लव ऑरिकल्स में से है फ्री your self and chemistry. हम्म, तो जैसा कि मैंने बोला आप इस पर्सन को पहले से ही जानते हैं, आपकी LOVE MARRIAGE होगी, पाइल नंबर वन। और कुछ है हमारे पास वो भी देख लेते हैं हम। यहाँ पे हमारे पास है twin flame and soulmate. See मैंने बोला था ना आपको कि सोलमेट कनेक्शन होगा, ये देख लीजिए यहाँ पे क्या आया है, ठीक है। एंड फिर आया हमारे पास blessings from God. Okay, so ये जो आपका रिलेशन होगा ना, आपको बहुत ज्यादा कभी कभी स्टक करेगा और कभी कभी आपको ऐसा लगेगा कि जैसे कि मैं बहुत खुश हूँ, किसी तरीके की कोई प्रॉब्लम ही नहीं है। हमारे पास है यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज, फिर है हमारे पास ask your angels, hmm, then है हमारे पास unlikely, and the last one is if you believe. Yes, so definitely unlikely, uh, separations आते ही हैं सोलमेट, uh, ट्विन फ्लेम, uh, रिलेशंस के अंदर, और ये uh, ट्विन फ्लेम और सोलमेट रिलेशन ही है आपका, ठीक है। तो अनलाइकली प्रॉब्लम्स हैं, बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट प्रॉब्लम्स भी लग रही है मेरे को, और कई तो लोगों के साथ मुझे ऐसा भी लग रहा है कि काफ़ी समय से इन लोगों ने ना ठीक से खाना भी नहीं खाया है। मैं सही बताऊं तो, अगर आपको क्लियरली बोलो तो खाना भी नहीं खाया है, ठीक से सुकून से सोए भी नहीं है, मुझे ऐसा लग रहा है पाइल नंबर वन के लिए। क्योंकि हम एक तरफ तो खुश हो जाते हैं जैसे हमारी रीडिंग में आता है कि नहीं भाई हम सोलमेट है, ट्विन फ्लेम है, लेकिन एक बात मैं आपको बताऊं कि बहुत ज़्यादा पेनफुल जर्नी होती है ये, जिनको हमें कंप्लीट करना होता है। अगर हम नहीं कंप्लीट करेंगे इस लाइफ के अंदर तो नेक्स्ट लाइफ में खड़ी रहेंगी, तो हमें तो कंप्लीट करना ही है इस चीज़ को। तो आपके लिए आया है कि अगर आप बिलीव करेंगे तो डेफिनेटली ये जर्नी आपकी कंप्लीट होगी और ये आपके ट्विन फ्लेम सोलमेट है, ठीक है गाइज। तो पाइल नंबर वन डेफिनेटली ये जो पर्सन है आपकी शादी इनसे होगी। अभी करंटली आप इस पर्सन को जानते हैं, ये आपके सोलमेट है या ट्विन फ्लेम है, और मुझे ज्यादातर लग रहा है कि सोलमेट कनेक्शन में है आप लोग। और हाँ, ये आपके काउंटर पार्ट है, आपको इनसे शादी करने के लिए अपने आप को फ्री करना पड़ेगा, हील करना पड़ेगा, ठीक है। आ, इतनी आसानी से ऐसा नहीं होगा कि बस आ, पता लगा और सब कुछ जल्दी जल्दी हो गया और शादी हो गई, नहीं, ऐसा नहीं होगा। पाइल नंबर वन, थोड़ी सी प्रॉब्लम्स आएंगी, लेकिन आपको वो उनको ओवरकम करना होगा, आपको अपने आप को फ्री करना होगा उस सिचुएशन के लिए, ठीक है। तो पाइल नंबर वन डेफिनेटली आपकी शादी LOVE MARRIAGE होगी, यही आज का हमारा टॉपिक था। आपके ट्विन से या फिर सोलमेट से होगी और आप बहुत ज़्यादा खुश रहने वाले हैं इस पर्सन के साथ। अभी थोड़े मदर इश्यूज मुझे लग रहे हैं, लेकिन किंग ऑफ पेनिकल्स का कार्ड है यहाँ पे और फिर टू ऑफ कप्स का भी कार्ड है, तो सब कुछ ठीक हो जाएगा। और फाइनेंसेस में मुझे यहाँ कोई प्रॉब्लम नहीं लग रही है। मुझे ऐसा लग रहा है कि आपके जो पार्टनर है वो बहुत अच्छी जॉब पे है, अच्छी पोस्ट पे है। अगर मैं यहाँ पे अल्फाबेट्स की बात करूँ तो ए बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है यहाँ पे, एफ बहुत ज़्यादा प्रोमिनेंट है, ठीक है, F G and M A, ठीक है। और मैं नंबर्स की अगर बात करूं तो इंपॉर्टेंट नंबर मुझे यहाँ पे लग रहे हैं वन, सिक्स, सेवन एंड टेन, ठीक है। और अगर मैं मंथ्स की यहाँ पे बात करूं तो मंथ्स मुझे लेट विंटर लग रहा है, मे बी हो सकता है कि लेट विंटर सीजन में आपका बर्थ हो या फिर इस पर्सन का बर्थ हो, ठीक है। तो यही थी आप लोगों की रीडिंग। आज का हमारा टॉपिक था कि आपकी शादी LOVE MARRIAGE होगी या arrange marriage होगी। डेफिनेटली पाइल नंबर वन आपकी शादी आपके सोलमेट ट्विन से होगी और ये LOVE MARRIAGE होगी। अगर आप लोगों को ये वीडियो पसंद आया है और आपसे रेजोनेट हुआ है तो इसे प्लीज लाइक कर दीजिएगा, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा गाइज। और अगर आपको पर्सनल रीडिंग चाहिए तो प्लीज मुझे मेल कर दीजिएगा मेरे mail id पे। मेल जो आईडी है मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दी है। बाय।
Hi my beautiful pile number two. तो जिन लोगों ने ये पिंक कलर का नेल पेंट चूज किया था, देख लेते हैं आप लोगों की रीडिंग क्या आने वाली है। LOVE MARRIAGE होगी आपकी, ARRANGE MARRIAGE होगी, कैसे होगा, क्या होगा, ईच एंड एवरीथिंग सब कुछ जानेंगे आज हम। और मैं आपको ये भी बताऊंगी कि ये एक तरीके की cosmic marriage होगी या सोलमेट होंगे आप लोग, या ट्विन फ्लेम होंगे, कार्मिक्स होंगे, ईच एंड एवरीथिंग, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं आज के रीडिंग। और मैं इस नेल पेंट को यहाँ पे रख देती हूँ ताकि मुझे स्पेस मिल जाए। <laughs> चलिए सबसे पहले हम कुछ इन कार्ड से देखेंगे हमारे पास क्या आया है। ओके ओके जी, okay, temperance and the world. सबसे पहले मैं अगर आपको टेम्परेंस की बात बताऊं तो यहाँ पे मुझे ऐसा लग रहा है कि आप दोनों, हम्म, अब आपको दिख रहा होगा, आप दोनों जो हैं एक तरीके से ट्विन फ्लेम कनेक्शन के अंदर होंगे और आप इस पर्सन को जानते हैं जन्मों जन्मों से, ठीक है। आप इस पर्सन को काफी समय से जानते हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। और फिर यहाँ पे हमारे पास वर्ल्ड का भी कार्ड है, ठीक है। तो मुझे ऐसा लग रहा है कि एक तरीके का साइकिल आप दोनों के बीच में चल रहा है काफी टाइम से। पास्ट लाइफ कनेक्शंस भी लग रहे हैं मुझे, थोड़े से कार्मिक्स भी लग रहे हैं मुझे। तो ये पर्सन आपके क्या है, और देखते हैं कार्ड्स, फिर बताती हूँ। हम्म, तो हमारे पास टैरो में से क्या क्या है देख लेते हैं। हमारे पास है, ऑफकोर्स मैं रिवर्सल्स नहीं लूंगी, ठीक है। Three of pentacles, page of sorry three of cups, page of cups, high priestess, फिर है हमारे पास nine of wands and the moon. अच्छा, कई लोग मुझसे एक चीज सवाल कर रहे थे, एक चीज पूछ रहे थे कि मैम आप आजकल जोडियक्स क्यों नहीं बता रहे हो। तो मैं आपको बता देती हूँ, मैं जोडियक्स इसलिए नहीं बताती हूँ क्योंकि आप लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो जाते हो कि हमारा जोडियक क्या है क्या है। बल्कि मैं काफी बार आप लोगों को बता चुकी हूँ कि हर पर्सन का जो एस्ट्रो चार्ट होता है, यानी कि हर पर्सन का जो हमारा वैदिक एस्ट्रो चार्ट होता है, मैं इंडियन माइथोलॉजी को ज्यादा प्रेफरेंस देती हूँ, तो उसके अकॉर्डिंग हर पर्सन के एस्ट्रो चार्ट के अंदर बारह की बारह राशियां प्रोमिनेंट होती हैं, ठीक है। तो कोई अगर एक राशि यहाँ पे मौजूद है तो it doesn't mean कि वही है आपकी या फिर उसके अलावा कोई हो नहीं सकती। लेकिन इसीलिए फिर मैंने बताना छोड़ दिया। अब मैं सिर्फ और सिर्फ जोडियक्स आपको तभी बताया करूंगी जब मैं जोडियक रीडिंग करूंगी, अदरवाइज नहीं, ठीक है। ओके, तो सबसे पहले है हमारे पास थ्री ऑफ कप्स, ठीक है। This is the celebration card. तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि पास्ट लाइफ में आप दोनों की शादी अधूरी रह गई थी, ठीक है। मैं आपको बता देती हूँ साफ साफ क्यों अधूरी रह गई थी, क्योंकि उस टाइम आप लोग सोल जर्नी के अंदर हैं गाइस, ठीक है। आप लोग सोल जर्नी के अंदर हैं, मुझे ऐसा लग रहा है। और एक तरीके का ना आप दोनों ने डिसेप्शन झेला था, ठीक है। यहाँ पे डिसेप्शन आपको मिला था समाज की तरफ से, अगर मैं आपको बताऊं, और इसीलिए इसीलिए ये पर्सन ना इस जन्म में दोबारा से आपसे मिले हैं ताकि अपने जितने भी कार्मिक कॉन्ट्रैक्ट्स हैं वो सारे कंप्लीट कर सकें। मुझे ऐसा लग रहा है कि जितने भी आपके करीबी जो आपको दुख देते हैं ना, वो सारे के सारे आपके ज्यादातर कार्मिक्स ही हैं, ठीक है। अगर मैं आपको बताऊं क्लियरली तो ये पार्टनर जो है आपका, आप इसको जानते हो। अ, मुझे ऐसा भी लग रहा है कि काफी लोग तो यहाँ पे ऐसे होंगे जो कि इस पार्टनर को ना अपने जो अभी करंटली जिनके साथ ये इन सेपरेशन में है, चाहे कांटेक्ट में है, चाहे ऑन एंड ऑफ है, इस पर्सन को आप पहले से जानते हो। और कई लोगों के लिए मुझे ऐसा लग रहा है कि ये आपके घर के आसपास ही कहीं रहते हैं या फिर ये आपके रिलेशन के अंदर भी हो सकते हैं, ठीक है। दूसरी चीज मुझे क्या लग रही है ना यहाँ पे कि ये पार्टनर आपसे उम्र में या तो छोटे हो सकते हैं बहुत ज्यादा, या फिर आप इनसे बहुत ज्यादा उम्र में छोटे हैं, with this page of cups card, ठीक है। दूसरी मुझे यहाँ पे क्या दिक्कत लग रही है ना कि इन ये बहुत ज्यादा डिसेप्टिव हो रहे हैं, ठीक है, बता नहीं रहे हैं, दो मुंह रख के बैठे हुए हैं ये, इनको समझ में नहीं आ रहा कि मैं बोलूं तो बोलूं क्या। हाई प्रिस्टिस का कार्ड है, डेफिनेटली इनके यहाँ पे मदर के इश्यूज हैं बहुत ज्यादा, ठीक है, मदर इश्यूज हैं, बताना नहीं चाह रही हैं। इनकी जो मदर है बहुत ज्यादा इंटेलिजेंट है, बहुत चालाक है, ठीक है, या फिर कोई मदर फिगर हो सकती हैं, कोई मदर फिगर हो सकती हैं, जैसे बड़ी बहन, छोटी बहन, ताई, चाची, ठीक है, समझ रहे हैं आप। ये पर्सन इस वक्त बहुत ज्यादा स्टक है, अपने आप को स्टक करके बैठे हुए हैं। और फिर से देखिए हमारे पास मून का कार्ड है और यहाँ पे भी देखिए मून है और यहाँ पे भी मून है। तो डेफिनेटली मैं बोलूंगी अभी फैमिली इश्यूज चल रहे हैं आपकी जिंदगी में, और पता नहीं क्यों मेरे जितने भी ज्यादातर आप जो हैं, आप हमारी फैमिली के अंदर जितने भी ज्यादातर लोग हैं उनकी लाइफ में फैमिली इश्यूज ही बहुत ज्यादा प्रोमिनेंट है, पता नहीं क्यों। तो मुझे ऐसा लग रहा है ना कि आप इस पर्सन को पहले से जानते हो, एक्चुअली बचपन से जानते हो, ठीक है। फिर है हमारे पास क्या, love yourself first and then let go of control issues. हम्म तो आपको क्या करना चाहिए, इस पर्सन को एकदम let go कर देना चाहिए, बिल्कुल let go कर देना चाहिए। मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग ट्विन फ्लेम कनेक्शन के अंदर हैं फॉर श्योर। और एक चीज मैं आपको और बता देती हूँ, यहाँ पे कार्टोमेंसी से भी हम लोग देख लेते हैं हमारे पास क्या आया है कुछ। हम्म ट्रबल इन रिलेशनशिप, सी मैंने बोला ना कि पास्ट लाइफ से ही ट्रबल्स हैं, तो हैं यहाँ पे देख लीजिए। रिंग गुड न्यूज, हाँ देख लीजिए। लास्ट टाइम भी, लास्ट पास्ट लाइफ में भी आपकी शादी होते होते रह गई थी समाज वगैरह की वजह से, बैड लक, इसलिए काफी कुछ झेला है आपने और स्लो डाउन के लिए आपको अभी भी बोल रहे हैं, अभी भी आप बहुत कुछ झेल रहे हो, ठीक है। तो आपको क्या है, शांत हो जाने की जरूरत है। आ, किसी भी तरीके का कदम उठाने से पहले आपको एक बार सोचना चाहिए। आपकी शादी इस पर्सन से जरूर होगी, ठीक है। यहाँ पे देखिए <laughs> देख लीजिए आप, यहाँ पे है सोल यूनियन और डीएम एंड डीएफ। मैंने बोला था ना यहाँ पे अर्धनारीश्वर कार्ड भी है, टेम्परेंस का कार्ड भी है। डेफिनेटली अब देखिए, अब दिख रहा होगा, डेफिनेटली ये जो पर्सन है ना आपके ट्विन है, डेफिनेटली ये पर्सन आपके ट्विन है, इस चीज से डिनाई नहीं हो सकता है, ये आपके ट्विन है। सोल यूनियन होगा आप दोनों का, मुझे ऐसा लग रहा है फॉर श्योर। टेंशन लेने वाली बिल्कुल बात नहीं है यहाँ पे, ठीक है। ये जितनी भी साइकिल्स है ना, इन सब का एंड होगा, ठीक है, इन सब का एंड होगा, don't worry.
ठीक है, कुछ मैसेजेस देख लेते हैं हम यहाँ पे। Good luck, hmm, recovery, okay. और फिर है हमारे पास बी असर्टिव, यानी कि पॉजिटिव रहिए। तो बस आपको पॉजिटिव रहना है, खुश रहना है, टेंशन नहीं लेनी है बिल्कुल भी। इस पर्सन के साथ में आपकी cosmic marriage होगी, जिसे हम कहते हैं गंधर्व विवाह, ठीक है। मुझे ऐसा लग रहा है कि इनके घर वाले इस जन्म में भी नहीं मानने वाले हैं, ठीक है। और ये हमेशा आपकी थर्ड पार्टी ही बनते हैं, ये हमेशा से आपकी थर्ड पार्टी बनते आए हैं और हमेशा आपकी थर्ड पार्टी बनेंगे। लेकिन आपको हमेशा आपका एक ही गोल रहेगा, आप आए, साथ में हुए, मिले, सेपरेशन में गए, घर वालों ने रोड़े अटकाए, फिर दोबारा से मिले और फिर उसके बाद में आपने अच्छे अच्छे काम करे, ठीक है। तो टेंशन नहीं लेनी है। इसी पर्सन से आपकी शादी होगी, डेफिनेटली LOVE MARRIAGE होगी, आपके काउंटर पार्ट से आपकी शादी होगी। अगर आपका काउंटर पार्ट अभी भी आपकी लाइफ में नहीं आया है तो मैं बता दूं कि वो बहुत जल्द आने वाले हैं, ठीक है। और वैसे मुझे ज्यादातर यहाँ पे 90% लोगों के लिए लग रहा है कि ये पहले से जानते हैं और इनकी लाइफ में ये इंसान पहले से आ चुके हैं, ठीक है। तो ये है पाइल नंबर टू आप लोगों की रीडिंग। डेफिनेटली LOVE MARRIAGE होगी आपकी और इसी अपने काउंटर पार्ट से ही LOVE MARRIAGE होगी। बस थोड़ी सी दिक्कतें हैं, उनको हील करना है आपको और वो कर लेंगे आप डेफिनेटली, I am sure, क्योंकि मैं आप लोगों के साथ हूँ। सबसे बड़ी बात, हम सबके साथ हमारे पिताजी हैं, हमारी डिवाइन मदर है, यूनिवर्स बुआ, एंजल, सब लोग हैं, तो टेंशन नहीं लेनी है, ठीक है। इस वीडियो को लाइक कर दीजिएगा अगर आपको पसंद आया है तो, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। आप सभी लोगों को लव you बहुत सारा। अगर आप पेड रीडिंग सेशन लेना चाहते हैं तो आप ले सकते हैं, ठीक है। आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरे मेल, मेल आईडी के ऊपर। Bye. Hi my beautiful pile number three. तो जिन लोगों ने ये वाला कलर यानी कि ये पर्पल कलर चूज किया है ना, देख लेते हैं आप लोगों की रीडिंग क्या आती है। आप किससे शादी करने वाले हैं, कौन होंगे वो खुशनसीब इंसान, LOVE MARRIAGE होगी, arrange marriage होगी, सब कुछ देखेंगे आज हम, ठीक है। चलिए, यहाँ पे है हमारे पास chariot and the strength. Okay, pile number three, आप लोगों की शादी बहुत जल्द फिक्स होने वाली है। <laughs> बताती हूँ कैसे। पहले हम टैरो देख लेते हैं, टैरो निकाल लेती हूँ मैं। सी, मैंने बोला था ना बहुत जल्द तय होने वाली है। सन का कार्ड है, स्टार का कार्ड है, एस ऑफ वॉन्ड्स है, एंड then हमारे पास है मैजिशियन, मैजिशियन, मैजिशियन। हम्म, मुझे क्या लग रहा है ना, यहाँ पे एक्चुअली लग नहीं रहा है, दिख रहा है। <laughs> और वो दिख रहा है ये कि आप देख रहे हैं ये पर्सन किस तरीके से पानी मतलब एक बाहर फैला रहा है, एक अंदर फैला रहा है ना। पानी मतलब भर रहे हैं, इधर इससे भर रहे हैं, इसी में डाल रहे हैं, फिर इधर से भर करके और इधर फैला रहे हैं, ठीक है। ऐसे कुछ कर रहे हैं। ये क्यों कर रहे हैं ऐसा?
जानना चाहेंगे आप? मैं बताती हूँ। ऐसा इसलिए कर रहे हैं क्योंकि इनको होप है। इनको होप ये कि यहाँ से पानी, यहाँ पानी मैं अगर डालूँगा ना तो जल्दी से जल्दी यहाँ पे भी भर जाएगा। मतलब एक इम्पॉसिबल होप, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रही हूँ, पता नहीं मैं समझा पा रही हूँ या नहीं। एक तरीके की इम्पॉसिबल होप जो लोगों को दिख रहा है कि इम्पॉसिबल है, नहीं हो सकता है, ठीक है, वो ये चीज करने की कोशिश कर रहे हैं और ये इसके अंदर सक्सेस पा जाएँगे। और यहीं पे आपका भी कनेक्शन है। आप इस पार्टनर को पहले से जानते हो, पता नहीं क्यों अभी तक एक भी पाइल ऐसी नहीं आई अभी तक। क्या ये लास्ट पाइल है हमारे वीडियो की, तो अभी तक फर्स्ट पाइल में भी यही था, सेकंड में भी यही था, थर्ड में भी यही था कि आप लोग एक तरीके से सोल जर्नी के अंदर हैं, एक दूसरे को पहले से जानते हैं, डेफिनेटली आपकी LOVE MARRIAGE होगी। और पाइल नंबर थ्री मैं आपको भी यही बोलूंगी कि आपकी भी LOVE MARRIAGE होगी, ठीक है। अभी कुछ हालात ऐसे हैं कि आपको भी ये लगता है कि मैं एक तरीके से नाकाम कोशिश कर रहा हूँ या कर रही हूँ, मतलब भरे हुए पॉन्ड में से बाहर पानी निकाल के बाहर सारा पानी करना, it's just like impossible work for everyone, ठीक है। लेकिन आप फिर भी कर रहे हैं एक होप में, ठीक है। और ये चीज आपकी सिद्ध होगी, कंप्लीट होगी। क्यों? क्योंकि आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं। मुझे ऐसा भी लग रहा है यहाँ पे मैजिशियन का कार्ड है, मैनिफेस्ट कर रहे हैं आप चीजों को, चीजों को इतने अच्छी तरीके से आपने समझा है, देखा है, आपने सीखा है बहुत कुछ, अपने ऊपर बहुत सुधार लाए हैं आप। Pile number three, hats off to you, seriously मैं बहुत सारी विशेज और प्यार भेज रही हूँ आपको, यहाँ से रिसीव कीजिए। <laughs> सन का कार्ड है हमारे पास, तो डेफिनेटली आप बहुत ज्यादा positive हैं। कभी कभार डाउट्स आते हैं with this eight ace of wands, कभी कभार डाउट्स आते हैं, लेकिन उन चीजों को भी आप ओवरकम कर जाते हो। और मैं आपको बता दूं, आप बहुत ज्यादा करीब हो यूनियन के, बहुत करीब हो पाइल नंबर थ्री, ठीक है। यूनियन होने ही वाला है, it's about to happen. हमारे पास देख लीजिए, मैंने बोला था ना आपको, कार्ड्स तो नहीं देखे हैं ना मैंने। Past life relationship and true love, see <laughs> definitely आपका सच्चा प्यार है, इसके लिए आपने बहुत मेहनत करी है, अपने आप को हील किया है, आपने अपने आप को ना इस इस पोजीशन में लेकर आए हैं आप, ठीक है, सन की पोजीशन में लेके आए, और अब आपको ना चीजें मिल रही हैं, अब आपको चीजें मिलने वाली हैं। यूनियन का टाइम बहुत करीब है। आपके आपका इस पर्सन के साथ में पास्ट लाइफ कनेक्शन है डेफिनेटली फॉर श्योर। हमारे पास है यहाँ पे सिक्स ऑफ लव, फिर है हमारे पास jack of love, two of pentacles and then है हमारे पास एस ऑफ लव। हम्म, देख लीजिए सारे लव कार्ड्स हैं, बस एक को छोड़ के। ये एक को इसलिए छोड़ के हैं क्योंकि आप थोड़े से नेगेटिव हो जाते हैं, थोड़े से आप घबरा जाते हो चीजों को देख करके, थोड़ा सा डाउट क्रिएट हो जाता है। बस इसी चीज को ओवरकम करना है। आपका यूनियन बहुत करीब है पाइल नंबर थ्री, मैं बता रही हूँ। यहाँ पे देख लीजिए लव का कार्ड है यहाँ पे, डेफिनेटली एस ऑफ लव, ठीक है, डेफिनेटली यस यस यस, ठीक है। जॉय आने वाला है बहुत सारा और बहुत खुशियां आने वाली हैं। हैप्पीनेस का कार्ड है यहाँ पे, हैप्पी ब्यूटीफुल चेंजेस के कार्ड है यहाँ पे। तो मैं आपको यही बोलूंगी कि जितनी भी प्रॉब्लम्स थी ना पाइल नंबर थ्री आपकी जिंदगी में, सब खत्म होने वाली है। आप इस पर्सन को पहले से जानते हो, ये पर्सन आ रहे हैं आपके पास, चैरियट का कार्ड आया है यहाँ पे, और क्या चाहिए, क्या चाहिए और ठीक है, देख लेते हैं हमारे पास क्या है। You know me divine part. See, मैंने बोला था ना कि आप जानते हैं इस पर्सन को। फिर है हमारे पास कार्मिक मैरिज। हम्म, तो हो सकता है आपका भी जो ये पार्टनर है किसी तरीके की कार्मिक मैरिज के अंदर फंसे हुए हो, क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा है कि आप लोग ट्विन फ्लेम जर्नी के अंदर हैं। डिवाइन काउंटर पार्ट भी आया है यहाँ पे, तो किसी ना किसी तरीके की कार्मिक मैरिज में फंसे हुए हैं ये। अगर कार्मिक मैरिज में नहीं फंसे हुए हैं तो ये किसी ना किसी तरीके की कार्मिक मैरिज में फंसने वाले हैं। लेकिन यहाँ पे आया है सन का कार्ड, तो मैं आपको यही बोलूंगी कि ये इंसान फंसते फंसते वापस आ जाएंगे, <laughs> भाग के आ जाएंगे। चूज अ न्यू डायरेक्शन, आपको पॉजिटिव रहने की जरूरत है हमेशा। फिर है हमारे पास romance, and then we have perfect timing. See, मैंने बोला ना perfect timing, definitely perfect timing पे आप दोनों एक हो जाएंगे। और मुझे ऐसा लग रहा है कि ज्यादा दिन दूर नहीं है, आप लोग बहुत जल्दी एक होने वाले हो। ठीक है, पाइल नंबर थ्री, मुझे ऐसा लग रहा है कि काफी जल्दी आप लोग एक होने वाले हो। और ये एक तरीके की जो है LOVE MARRIAGE होगी, cosmic marriage होगी, डिवाइन काउंटर पार्ट है ये आपका। ठीक है, अगर ये किसी तरीके की किसी कार्मिक मैरिज के अंदर भी फंसे हुए हैं ना, तो ये इस चीजों से निकलेंगे। ठीक है, ये इन सब चीजों से निकलेंगे। क्यों? क्योंकि ये है आपके डिवाइन पार्ट। <laughs> मैं बहुत खुश हूँ आप लोगों के लिए, सीरियसली। पाइल नंबर थ्री, आपने जितनी भी मन्नतें मांगी हैं, जितनी भी मतलब स्ट्रेंथ का कार्ड है, और क्या चाहिए यार, चैरियट का कार्ड है, तो जितनी भी मेहनत के साथ, पूरी स्ट्रेंथ के साथ, हिम्मत के साथ आपने जो ये इतनी इतना सब कुछ सही किया है ना, अब उसका फल मिलने वाला है। आप अपने पर्सन को ना एक टाइम ऐसा आएगा जब बताओगे कि अरे तुमने क्या देखा है, मैंने देखा है, पता है कितना कुछ किया है मैंने। <laughs> ठीक है, तो हाँ डेफिनेटली। और ये कार्ड देख के तो मैं बहुत खुश हूँ आप लोगों के लिए। मैं ब्लेसिंग्स भेजती हूँ, बहुत सारी ब्लेसिंग्स दे रही हूँ मैं आपको। जल्दी से कैच कर लीजिए, पॉजिटिव रहिए, इस वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए अपने फ्रेंड्स के साथ में, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी है तो। अगर आप पर्सनल पेड रीडिंग सेशन चाहते हैं तो आप मुझे मेल कर सकते हैं मेरी mail id के ऊपर। ऑफर सिर्फ और सिर्फ आज के लिए है, कल से कोई ऑफर नहीं है। मैं आ, पूरी कोशिश करूंगी कि आप लोगों के लिए जल्दी जल्दी ऑफर लेके आ सकूं, क्योंकि बहुत लोगों की बहुत सारी डिमांड्स होती हैं, तो उसके अकॉर्डिंग कई लोग बोलते हैं लाइव सेशंस के लिए भी, तो मैं लाइव सेशंस भी आप लोगों के लिए लेके आऊंगी बहुत जल्दी। तो बस इसी तरीके से सपोर्ट कीजिए। लव यू बहुत सारा वाला। प्लीज पॉजिटिव रहिए। वैसे भी रीयूनियन मंथ चल रहा है, रीयूनियन पीरियड है, बहुत लोगों के रीयूनियन होने वाले हैं, और मैं रोज आप लोगों से एक ना एक स्टोरी जो है शेयर जरूर करूंगी। Love you, bye bye.